बीते कुछ दिनों के दौरान INDIA गठबंधन में BSP को लाने पर जमकर राजनीति हो रही है। समाजवादी पार्टी और कांग्रेस की ओर से लगातार बयान आ रहे हैं, लेकिन अब सपा प्रमुख अखिलेश यादव को RLD चीफ जयंत चौधरी का साथ मिल गया है। दोनों नेताओं ने मायावती का नाम लिए बिना जुबानी हमला बोल दिया। जयंत चौधरी से पूछा गया कि क्या RLD BSP को गठबंधन में लेकर आ रही है, तो इस पर उन्होंने कहा कि मैं देखता रहता हूं, बहुत रिपोर्ट होती है, कोई पक्ष में बोलता है तो कोई विपक्ष में बोलता है। सच्चाई ये है कि BSP का खुद का रुख नहीं है। ये चर्चा आप भी चला रहे हो, लेकिन क्या आपने उनके तरफ से कोई बयान सुना है कि मैं INDIA गठबंधन में आना चाहती हूँ? दरअसल पहले अखिलेश यादव ने मायावती को लेकर सवाल खड़े किए थे। जब उससे BSP के INDIA गठबंधन में आने से जुड़ा सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा था कि चुनाव से पहले की गारंटी तो ले रहे हैं, उसके बाद की गारंटी आखिर कौन लेगा।
ये तो उनको बताना चाहिए कि हिंदू वोट बैंक क्या वो बनाना चाहते हैं, क्या वो अलाउड है
क्या आपको बुलाया गया? आप जाओगे?
देश के संविधान में, क्या वो उसकी अनुमति उनको है?
आपका
आप जाएंगे?
ये
बुलाया आप?
काउंटर क्या है?
पहली बार मैं देख रहा हूँ कि मंदिर के जो है प्राण प्रतिष्ठा पे भी कार्ड छपे हैं और न्योता दिया जाए और लोगों से पूछा जाए क्या आप इनवाइटेड हैं कि नहीं। भाई मंदिर और धार्मिक संस्था पे वो जाता है जिसके मन में श्रद्धा है या जो जाना चाहता है।
राम मंदिर को लेकर काउंटर क्या है RLD का और गठबंधन का,
हम क्यों मंदिर का काउंटर हम क्यों करेंगे? जो मंदिर को मानते हैं उनका भी सम्मान RLD में, वो भी RLD में है।
बीजेपी को लेकर?
और जो गुरुद्वारे में जाते हैं या मदरसे में जाते हैं या चर्च में जाते हैं या कहीं नहीं जाते, जो नास्तिक विचार के हैं वो भी तो कहीं हैं देश में, उनकी संख्या बहुत बड़ी संख्या है।
अच्छा, गठबंधन में समाजवादी पार्टी के साथ आपका है यूपी में विधानसभा को लेकर, लेकिन जो सीटों का बंटवारा होता है उसमें कहीं ना कहीं दिक्कत आती है, तो इस बार सीटों के बंटवारों में
जी बिल्कुल है। वो तो देखो दिक्कत क्यों नहीं आएगी, जो भी जब भी कोई गठबंधन होता है स्मूथ, आप सोचें कि इतना स्मूथ हो जाएगा, ऐसा नहीं। उनकी भी अपनी आवश्यकता है, वो भी अपने पार्टी को बढ़ाना चाहते हैं। मैं भी चाहता हूँ कि हमारे कार्यकर्ताओं के साथ भी न्याय हो, लेकिन हम एक लार्जर गोल को, एक बड़े उद्देश्य को लेकर चल रहे हैं।
लेकिन समाजवादी
हमारे बीच रिश्ते बहुत अच्छे हैं, आपस में एक रिस्पेक्ट है, विश्वास है और लंबे चलने वाला हमने गठजोड़ बनाया। जब हमने गठजोड़ बनाया था पहले दिन से मैं कह रहा हूँ कि एक दौर था, अब वो दौर समाप्त हुआ।
पार्टी बड़े भाई का
अब हमें और उनको मिलकर एक नया दौर बनाना है, ताकि चौधरी चरण सिंह जी की जो विरासत, आदरणीय मुलायम सिंह जी, चौधरी अजीत सिंह जी जो उनका नेतृत्व था, उसे जनता के बीच दोबारा उसे जिंदा रखना है और उसे मजबूत करना है।
RLD पश्चिम में ही रहेगी या पूरी यूपी में जाएगी?
मैं कह रहा हूँ INDIA की लड़ाई साझी लड़ाई पूरे देश में। आज हमने यहाँ आयोजन किया, हम अगला पड़ाव आगरा में करेंगे और हमारी अपील है कि INDIA घटक दल इस तरह के आयोजन दूसरे राज्य में भी करें।
INDIA का कौन होगा करता धरता, मतलब एक कोई आपने नियुक्त किया है अभी तक?
दावेदारी कितनी है सीटें?
अभी तो ऐसा कोई फैसला लिया नहीं गया है, जब कोई बातचीत होगी तब बात बढ़ाई जाएगी।
कितनी सीटें कर रहे हैं आप लोकसभा चुनाव के लिए?
नीतीश कुमार कर रहे हैं उसको।
कितनी सीटें RLD सब?
अब कुछ मसाला आगे के लिए।
तो ये थी आज की बड़ी खबरें। ऐसी ही खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए R9 News. मैं निधि मिश्रा, नमस्कार।